अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं mahnoor और आप देख रहे हैं foodNstylewithmahnoor। जी फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं एक सीक्रेट रेसिपी chicken soup की। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसके अंदर टू टेबलस्पून देसी घी शामिल करेंगे। अब इसके अंदर बोनलेस चिकन 250 ग्राम शामिल करना है। फ्रेंड्स, आपने सूप की बहुत सारी रेसिपीज़ देखी होंगी, लेकिन ये बहुत ही आसान रेसिपी है और इसका टेस्ट इतना आला होता है कि आपने ऐसा सूप कभी भी नहीं पिया होगा। जी व्यूअर्स, तो अगर आपने Huripur के मशहूर रेस्टोरेंट Olivesgreen का सूप पिया है तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। इसका टेस्ट सेम वैसा ही होगा। चिकन को घी में अच्छी तरह भून लें और उसके बाद इसमें हस्ब ज़ायका नमक शामिल कर दें। नमक शामिल करने के साथ ही उसको भूनते रहें और हल्का हल्का पानी लगाते जाएं। पानी बहुत ज़्यादा नहीं शामिल करना। पानी सिर्फ इसलिए शामिल करना है ताकि चिकन जले नहीं, बल्कि अच्छी तरह उसको भून लें और उसके बाद उसमें लाल मिर्च पाउडर शामिल करना है। चिकन पीस बहुत छोटे नहीं बनाने, बल्कि दरमियाने साइज़ के पीस बनाएं। मिर्चें डालकर अच्छी तरह भून लें। उसके बाद इसमें स्लाइस की हुई एक कप गाजर शामिल कर दें। गाजर शामिल करने के बाद उसको अच्छी तरह फ्राई करना है। दो से तीन मिनट तक गाजरों को अच्छी तरह फ्राई करना है। गाजरों को फ्राई करने के बाद दो कप बंद गोभी के शामिल करने हैं। बंद गोभी इसलिए ज़्यादा शामिल करनी है क्योंकि जब बंद गोभी फ्राई होती है और पानी डाला जाता है तो गोभी बहुत ज़्यादा नरम हो जाती है और फिर वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आती। अब तीन कप पानी शामिल करना है और हल्की आंच पर ढक कर रख देना है ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह गल जाएं। दस से पंद्रह मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको पकाना है। जब सारी चीज़ें गल जाएं तो खोल लें। पानी कम रह गया होगा। अब इसमें तीन से चार कप मज़ीद पानी शामिल करना है। चम्मच चलाते हुए चिकन के पीसेस को तोड़ देना है। चिकन पीस बाहर निकाल कर उसके रेशे करना ज़रूरी नहीं है। अब टाइम है इसमें कॉर्नफ्लोर मिक्स करने का। अब मैं एक कप पानी लूँगी और उसके अंदर तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर शामिल करूँगी और उसको अच्छी तरह मिक्स करके इसके अंदर शामिल कर दूँगी। इसके लिए मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है ताकि मैं आसानी से ये सब कुछ कर सकूँ। अब मैं इसके अंदर शामिल करूँगी और मीडियम फ्लेम पर इसको मज़ीद दस मिनट पकाना है। कॉर्नफ्लोर शामिल करते ही जब आप इसको पकाएंगे, चूल्हा ऑन करेंगे तो ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। चम्मच चलाते जाएं। जब ये गाढ़ा हो जाए तो एक अंडा लेकर इसको अच्छी तरह फेंट कर इसके अंदर शामिल कर दें। लेकिन अंडा शामिल करते वक्त चम्मच ज़रूर चलाएं, एक ही जगह पर अंडा नहीं डाल देना क्योंकि सूप गर्म होगा और अंडा एक ही जगह पर पक जाएगा।
अंडा शामिल करते ही आप देखेंगे कि सूप कितना अच्छा लगने लग गया है। आप इसको ट्राई ज़रूर करें, लेकिन कोशिश करें कि सूप को गरम-गरम ही सर्व कर दें, क्योंकि बार बार गरम करने से सूप पतला हो जाता है और उसका जायका भी पहले जैसा नहीं रहता। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि सबसे पहले मेरी वीडियोस आप तक पहुंचें। अब लास्ट में मैं आपको एक बहुत ही आसान टिप बताऊंगी जिसके साथ आप सेम रेस्टोरेंट वाला टेस्ट ले सकते हैं। एक बाउल में सब्ज़ मिर्चों को बहुत ही बारीक चॉप कर लें, लेकिन मिर्चें आपने वो लेनी हैं जो बहुत कड़वी हों, और फिर उसके अंदर वाइट सिरका शामिल कर दें जिस तरह मैंने शामिल किया है। अब आप एक बाउल में सूप लें। अब इसके अंदर सॉसेस और मिर्चों और सिरके का मिक्सचर जो तैयार किया है वो शामिल करें और एंजॉय करें। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।